भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने आज मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की दो दिन की बैठक के बाद मासिक मौद्रिक नीति जारी की, जिसके तहत मुद्रास्फीति और अन्य वैश्विक कारकों के बीच केंद्रीय बैंक नीतिगत दर रेपो को 6.5% पर ही कायम रखा है। आइए आज के न्यूज लेंस में आपको बताते हैं क्या है इस मौद्रिक नीति की बड़ी बातें।
आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने त्योहारों के पहले एक बार फिर लोगों को बड़ा तोहफा दिया है। लगातार चौथी बार repo rate को 6.5% पर बरकरार रखा गया है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने आज मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की दो दिन की बैठक के बाद द्विमासिक मौद्रिक नीति जारी की, जिसके तहत मुद्रास्फीति और अन्य वैश्विक कारकों के बीच केंद्रीय बैंक नीतिगत रेपो दर को 6.5% पर ही कायम रखा गया है। आरबीआई गवर्नर ने सितंबर महीने में महंगाई में कमी आने की भी उम्मीद जताई है। आरबीआई गवर्नर ने कहा कि repo rate में बढ़ोतरी का असर अर्थव्यवस्था पर दिख रहा है, साथ ही जीडीपी के अनुमानों में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है। उन्होंने बताया कि MPC के सभी सदस्य दरों को स्थिर रखने के पक्ष में हैं। आरबीआई गवर्नर ने कहा कि सितंबर महीने में महंगाई में कमी आने की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि repo rate में बढ़ोतरी का असर अर्थव्यवस्था पर दिखाई दे रहा है। आरबीआई गवर्नर के अनुसार महंगाई की ऊंची दर अर्थव्यवस्था के लिए खतरा है। उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि सरकारी खर्चे से निवेश की रफ्तार में तेजी आई है। वित्तीय वर्ष 2024 की दूसरी तिमाही में वृद्धि दर का अनुमान 6.5% पर बरकरार रखा गया है। तीसरी तिमाही के लिए भी विकास दर का अनुमान 6% पर ही अपरिवर्तित रखा गया है। इस दौरान आरबीआई गवर्नर ने कहा कि पॉलिसी दरों के लंबे समय तक ऊंची दरों पर बने रहने का अनुमान है। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि टमाटर की कीमतों में कमी आने से महंगाई के कम होने की संभावना बढ़ी है। वित्तीय वर्ष 2024 के लिए महंगाई दर का अनुमान 5.4% पर बरकरार रखा गया है। दूसरी तिमाही के लिए महंगाई के अनुमान को 6.2% से बढ़ाकर 6.4% कर दिया गया है। अपने संबोधन के दौरान आरबीआई गवर्नर ने बैंक और एनबीएफसी को अपना सर्विलांस सिस्टम मजबूत करने की सलाह दी। उन्होंने बैंकों से कहा कि वे अपने अतिरिक्त फंड का इस्तेमाल कर्ज देने में करें। आरबीआई गवर्नर ने शहरी सहकारी बैंकों के लिए गोल्ड लोन की सीमा 2 लाख से बढ़ाकर 4 लाख रुपए करने की घोषणा की।
शक्तिकांत दास ने कहा कि आरबीआई वैश्विक स्थिति की बारीकी से निगरानी कर रहा है और वित्तीय स्थिरता बनाए रखने के लिए सक्रिय रूप से कार्य करता रहेगा। साथ ही उन्होंने बताया कि बुलेट रीपेमेंट योजना के तहत गोल्ड लोन की मौजूदा सीमा को दो लाख से बढ़ाकर चार लाख करने का निर्णय लिया गया है। उन्होंने बताया कि डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने वाली payments infrastructure development fund PIDF योजना के तहत देश भर में दो करोड़ छियासठ लाख से अधिक नए भुगतान टच पॉइंट्स सक्रिय हुए हैं। इस योजना को 31 दिसंबर 2025 तक बढ़ाने का निर्णय लिया गया है ताकि जमीनी स्तर पर डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के रिजर्व बैंक के प्रयासों में और तेजी लाई जा सके। Bureau report, DD news.